आपको खुश्यामदीद कहती हूँ एक और नई वीडियो में रमसान सबको बहुत-बहुत मुबारक हो बहुत मज़ा आ रहा है और रोजी इतनी जल्दी-जल्दी गुजर रहे हैं कि समझ ही नहीं आ रही कि इतनी जल्दी-जल्दी वाद गुजर रहा है और पहला अश्रा भी मुकमल होने वाला है और थोड़ा सा थोड़ा सा दुख भी हो रहा है कि मुझत इतनी जल्दी-जल्दी रोजे गुजर रहे हैं लेकिन इस चीज़ की खुशी भी है कि हम लोग रोजे रख रहे हैं इंज्जॉय कर रहे हैं इस टाइम को और बहुत ही यह महीना यह पापा का दिकर हो रहा होता है असान और इस तरहां का महौल बहुत ज़़ादा स्कून देता है तो हम लोग तो फुल इनजुय कर रहे हैं रमज़ान को और आप लोग भी बताएगा आपों का रमज़ान का गुजरा है यह महीना सबका अच्छा ही गुजरा होता है और सब बहुत excited होते हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अपने इफ़तार की रूटीन के बारे में कि आज हम लोग क्या बनाने वाले हैं क्या करने वाले हैं वो सारा कुछ इस वीडियो में शेयर करूंगी और उमीद है कि आपको जरूर पसंद आएगी सबसे पह स्टैना कच्ची लसी वो हम सब लोग बहुत शौक से पीते हैं तो ये आज हमारी इफ़तारी होगी और वियर्स अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो काइंड़ी इसे लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा ताके और आने वाली नहीं नहीं मज़ेद तो वियर्स यहां पर मामा सफाई कर रही है चुले साफ कर रही है इसके पाद ही हम लोग घंडिया विरा त्यार करेंगी और यहां पर साबुन के साथ चुले को बड़े ही गुर्जोस तरीके साथ ममा साफ कर रही है यह देखें गरा पाद में इसको कपरे के साथ साफ कर ल के साथ डालते हैं न वो वला काम नहीं करना हैं लोगों ने और ये देखें जिनामा ममा को ये खुश कपड़ा जो है इसके पर करी आ जा रहा है और व्यारदी इस हाथ में कपड़े दो के तार पे इस तरहां से पहला दे हैं ताकि यूशूप चाहें तो जिनाम चूली हो तो देखें लश्कारे मारा है यह आहां क्या बेतरीन साफ हो है तो आए अब अपनी हंटिया स्टार्ट करते हैं हंटिया के प्यारी स्टार्ट करते हैं अम लोगों में और यह देखें हैं आलू और यह शिलामिज और यह देखें और यह दाल दिया है जब ऑगी कर दिया है और अब दिम को प्राम करें गे और फिर बादिया होते हैं जिस तैयार और आप लोगों को भी अची होते हैं आप लोगों को चछाना रूँ आप आ तो यॉर बाडी सटार्ट होगए और हम ने यहां से लेकी जाने हैं हंदिया तक के घुराब ना हुझे परी जाने हम यह कोड़ी ने दें है, भी यूर के डेगे हैं लोगों ने यह है है इसके बाड़ी से बाहिस तो फिर नहीं बन सकती है न हो चल सकता था बाहिस और अब यहां पर मोसं एक गम से चेज हुआ है एक दम से बातव आई हैं एतना इतना ठंडा हो गया कि मदा आए वह देखाऊ ओन पारिश हो तो करें पारिश हो रहे हैं इसके अंदर रिलेक्षन और अप्रोप का पेस्ट और इसको भी करेंगे थोड़ा सा ब्रांग प्योर तब इसमें जाएगा तमाटबेस्ट और इसको भी थोड़ी ते हम लोग मुलेंगे और ते अग्स करेंगे और देखिए हमारी लाइट चली गई ऐसे होता है हमारी साथ इदर से मुल संद्रा से चेंज नहीं आता उड़र से लाइट गाई इसमें जाएगी नाल मेच पाफ्स जाए है वर्ड़ा सोग है था हंडिया क्यों पॉड़ि में आपके डाले रहा है यूर्ज इतने से हल्दी डाने में हम लोग देए कई और यूर्ज थोड़ा सा नमक हस्पे जोड़ा हम लोग एड़ परेंगे तो जनाब ये बाड़िश का पानी बेखना है इतने से बाड़िश हुई है आज मौसम बहुत खुशकवार हो गया है तो जनाब इसमें अलू एग कर देंगे अब इसको में साले में मिक्स कर लेंगे हम लोग फटा फट से और ठोड़ी जर इसको भून देंगे तो शम्ला में चैट करेंगे चुके यहां पर पड़ी है और ये साथ में देखेंगे ममा ने क्रीम चाट के लिए फल ममा चीर रही है साथ साथ तीर क्यारी चार रही है स्पीड हम लोगों ने पकर लिए है कि चार्ट से उपर टाइम हो चुका है और वियर्ज अब इसमें शम्ला में एड़ कर रहे हैं हम लोग बस संडिया हमारी कंप्लीट हो गया है और भी और सी देखें यहां पर के लिए काटे जाड़े हैं क्रीम चाट के लिए स्पीड देखें जड़ा मामा जी यह मामा मामा स्माइल का रही है हम इसमों से बनाने लगी हूं मेरे पास मैदा है आदा किलो मैदा चाहिए जीरा चाहिए जवैन चाहिए स्मों से बनाने हैं उसके अकॉर्डिंग आपने मेदा लेना यह जीरा जा रहा है इसके अंदर और यह जब नजर आता है ना स्मों सा पट्टी पे बहुत ही खुबसूरत लगए यह मामा क्या डाला है जीर जवाईन है अच्छा ठेके अब इसको मिक्स करेंगे और में पानी गरम करके रहा है नहीं गरम पानी इसमें डाल भाना है अदा पानी नहीं डाल यह बीचना अब इस चीज़ का ख्यार रखना आप लोगों ने और आज मौसम बाड़िश होड़ जाए तरम करना है और ज्यादा सब्सक्राइब ठीक है तरम्यान ना रखना है तो व्योर्स है मेदे को अब हातों की मदद से गुंता जाड़ा है पहले चमिच किसा मिक्स किया था और अब थोड़ा सा हटों किसा मिक्स करेंगे कि अब हम थोड़ी देर के लिए इसको रापते हैं और इसके पेड़े बनाएंगे पेड़े बनाएंगे पेड़े बनाएंगे प्रस्माशे बनाएंगे पानि हुशकोने वाला है जब पानि हुशको देगा हंटिया गा फिर मेरी हंटिया तेयार होतेगी अब मैं पेड़े बनाएंगे रखने लगी प्रस्माशे बनाएंगे अब मैं थोड़ी देड़ के लिए फ्रीज में रखने जा रही है यूँके ज़रा स्मोसी हाड बनाएंगे ज़्यादा नरम नहीं बनेंगे इस तरह के हमें चाहिए उस तरह के बनेंगे अब इन पेरों को हम लोग फ्रीज में रखताएंगे तो व्यूर्स अभी ये देखें ये क्रीम हम लोगों ने लिए है और ये फ़ल काटकर रखा है और इसमें एंद तर्मन चीनी दानेगी आपने अपने चितना पाली नहीं पर जुरूरा है चीनी तानी चीनी जाए और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगी और पर इसको कर लेंगे और पर हमारी क्रीम चाथ हो जाएगी तैयार अच्छे काट इसको करेंगा कोई दाना चीनी पार नी छोड़ना अफ़र सावड़ा अच्छी से मिक्स करेंगी वरना वो मुझ में आते हैं तो फिर बहुत पच्छीव सा रखात है इसलिए अच्छा मिक्स करना पो कुछ थोड़ी देर के लिए फ्रिच में रखते हैं ताकि ठंटी होज़े और जब खाएं तो खाने में मसा है तब मैं इसको फ्रिच में रखते हैं और व्यूर्स यहां पर जो पीरे हम लोगों ने बनाये थे उसको बेर रहे हैं और फिर उसके बाद मैं आपको समॉसे बन करना चाहिए तो जुरूर्ट प्राय कीज़ेगा बहुत ही मज़ेदार लजीज और खस्ता बनते हैं याद करेंगे आप बना के तो फ्यूर्स इस तरह से पेड़े को गोल बना ले ना इसको बीच में से अब कार देंगे लिए को लड़ा कि अब कर लेंगे हम ऐसे पाने ल जड़ा जोर से नहीं बनाने अराम से नरवनडरन आथ इधर से भी इकोल आए इधर से भी उए और या देखिया हलका सा प्रेस करेंगे और अब इसमें मसाला अड़ा है to जण आप यह देखें यह समोसे बनें आ है और अब हम इसके ेससां बनाएंगे इससे जो समॉसे है ना उसकी पापड़ी बड़ी खस्ता बनती है समॉसे भी इसी तरह अगराब बनाएंगे बहुत लजीज और कडारे समॉसे बनेगे बनता आजेगा खाने को प्योर इसी देखें और जहें वो गरम हो चुका है और अब हम इसमें बारी बारी करके समॉसे दाल देंगे और इनको हिलका ब्राउन उने तक का बेस करेंगे इनके सासा हिलाते जाएंगे हम लोग और जनाब ये देखें खुस्ता समॉसे तयार हो गए है इस तरह का कलर रखा है हलका ब्राउन सा और ये फ्राइर करके कुछ इस तरह के देखें कितने खुबसूरत देख रहे हैं तो व्योर्स ये देखें दस्तर खान हम लोगों ने चीज़े रखती हैं ये यहां पर एक जूरें पड़े हुई हैं क्रीम चार्ट हैं खीरे हैं यहां पर खरबूजे भी हम लोगों ने काटके चीज़के रखती हैं और ये देखें समूसी खस्ता समूसी तयार हैं और ये हाट पॉर्ट में रोटियां पड़ी हुई हैं और व्योर्स ये अलू और शिम्ला मिर्च का सालन हैं और ये साथ में लसी पड़ी हुई है